मेरा यूटूब चेनल टेक्नो हिर्शिकेस में हर्दिक श्वागत है विदार्थियों आज में पत की पहचान कक्छा आठ के हिंदी की एक कविता आप लोगों के शामने पर्ष्थूत कर रहा हूं साथ ही साथ इसका विशलेशनात्मक भावार्थ भी आप सबों के सामने रखूंगा तो थोड़ा सा बच्चों विडियो के कंटेंट के शाथ बने रहेंगे और विडियो को बिना किसी प्रकार के स्कीप किये अंतिम पंक्ती एवं अंतिम सिन तक देखेंगे एवं सूनेंगे पत की पहचान बहुत ही सुन्दर सा एक कविता है जो स्री डाप्टर हरिवंस राई बच्चन जी के दवरा रचित कविता है सरपर्थम कंटेंट के टॉपिक को हमी पहचानना होगा जानना होगा पत की पहचान पत मतलब बच्चों हो जाता है रास्ता मार्ग पत बाट और पहचान से हो जाता है बच्चों पहचान का अर्थ हो जाता है उसको जानना होगा उसको पहचानना होगा पत की पहचान पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले आगे आगे जो चलने वाले पथिक है बटो ही पथिक बाट की पहचान कर ले अपने रास्ता अपने मार्ग को जान लीजिए पुस्तोकों में है नहीं छापी गई इसकी कहानी किसी पुस्तक में किसी पोथी में इसका उलेक ही नहीं है कि आपको किस और चलना है कुन रस्ता कुन मार्ग आपके लिए सही है ये नहीं लिखी रहती है हाल इसका ग्यात होता है न औरों के जवानी ना ही किसी पत, रास्ता के बारे में हम जो जाएंगे हमारा दिसान इर देश किसी औरों के मुह जवानी से नहीं होती है अन्गिनत राही गए इस राह से उनका पता क्या अन्गिनत अशेंख राही पतिक इस पत पर चलते गए आगे बढ़ते गए लेकिन उसका पता क्या पर गए कुछ लोग इस पर छोड़ पैरों के निशानी लेकिन कुछ महाप्रोस, कुछ सिद्ध प्रोस इसी मार्ग इसी पत पर चलते हुए अपने कुछ अन्गिनत पैरों के निशानी छोड़ गया है उनके जीवन की सिर्तियां आज भी हमें कुछ न कुछ अनुकरन करने के लिए हमेशा हमेशा प्रेरित करते रहता है यह निशाने मुख होकर भी कुछ बोलती है भलही वो निशाने मुख है चुपचाफ है लेकिन वो चुप और स्थब्द राकर के भी कुछ ना कुछ परिभाशित करती है या कुछ ना कुछ हमें सिख्छा ग्यान देने का प्रत्न करता है खोल इसका अर्थ पंथी पंथ का अनुमान कर ले तो इनके अर्थ को समझे उस महापुरूसों के जीवनियों को जानिये इसका अनुमान कर ले पुर्व चलने के बटोही बाट की परचान कर ले आगे आगे चलने वाले बटोही है पथिक अपने रास्ते की पहचान कर ले या यह बुरा है या कि अच्छा बेर्थ दिन इस पर मिताना यह बुरा है यह अच्छा है यह करना है यह नहीं करना है इस पर चर्चा करते और मन्थन करते हुए हमें अपना बहुमल शमय को नहीं गवाना है जब असम्भव छोड़ यह पत दुसरी परपग बढ़ाना ऐसा ना सुचते हुए ना मन्थन करते हुए हमें अपने पत पर निरंतर आगे बढ़ते रहना है तू इसे अच्छा समझ जत्तरा सरल इससे बनेगे आपके मन में आपके जो मनोविचार मन में आता है जो सही है उसी से आप अपना रास्ता को सरल और सुगम बनाईए सोच मत केवल तुझे ही यह पड़ा मन में बिठाना है आप अगर दिन भर यह सोचते हुए शमय बेतित कर देंगे कि यह अच्छा है यह खराव है यह बुरा है यह भला है तो ऐसे सोचते हुए अगर आप समय को गबाते जाएंगे तो फिर पत पर आगे कैसे बढ़ेंगे तो जिसकारण से कभी महोदय कहते हैं कि ऐसा ना करते हुए आपको मन में ये ठाल लेना है एक सही रास्ता एक सही मार्ग का चुनाव जीवन में आफी को करना है हर सफल पंथी एही विश्वास ले इस पर पढ़ जो आज जीवन में सफल हुए हैं और महापुरुसों के जीवन को देखिये वे जीवन में विश्वास एक कंफिडेंस एक आत्म विश्वास के साथ अपने पत पर आगे कदम बढ़ाते हुए आगे बढ़ गए हैं तो इसी पर आज अपने चित का अवधान कर लें तो क्या बोल रहें कभी महाद है तो इसी पर आज अपने चित आज अपने मनों का ये अवधान कर लें कि हमें किस पत पर चलना है कौन सा सही मार्ग है कौन सा गलत मार्ग है इसका निर्ण जल्द करके अपने पत की और आग मर्ग पर हमें चलना है हमें अपना पत अपना मर्ग स्वाइम परस्थख करना है और उस और अपना कदम बढ़ाना है पूर्ब चलने के बोटो ही बाट की पाइचान कर ले भारंबार ही बात कहा जा रहा है फुर्व चलने के बटव ही बाट अपने पत अपने रास्ता अपने मार गया कि अच्छी तरह से पैशान कर लें हे अनिस्चीत किस जगा पर सरीत गिरी गहवर मिलेंगे हे अनिस्चीत किस जगा पर बाग बन सुन्दर मिलेंगे यह निस्चीत नहीं है जीवन में कोई भी चीज कि किस जगा पर हमें नदी मिलेंगे पहाड मिलेंगे परवत मिलेंगे ठीक है यह अनिश्चित किस जगा पर बाग बन सुन्दर मिलेंगे किस जगा पर सुन्दर सा बाग वगीचा फुलवारी मिलेगा यह निश्चित नहीं है हमारे जीवन में बाधाएं विपत्तियां आते ही रहेंगे लेकिन उन बाधा और विपत्तियों से मुकावला डट करना है और अपने जीवन पत पर आगे बढ़ते ही चले जाना है किस जगा जात्रा खत्म हो जाएगी यह भी अनिस्चित है हे अनिस्चित कब सुमन कब कंटोकों के सर मिलेंगे किस जगा अपने जीवन लिला का यह जात्रा खत्म हो जाएगी यह भी अनिस्चित है हे अनिस्चित कब सुमन कब कंटोकों के सर मिलेंगे ना जाने कब हमारे पत पर फूलों की वारिस होगी कब हमारे पत पर काटो का बहरा पत जीवन होगा यह कोई निश्चित नहीं है कौन सहसा छुट जाएंगे मिलेंगे कौन सहसा इस धराधाम में इस संसार में हमारे कौन से साथी मित्र परिजन मिलेंगे और ना जाने कब किस जगा किस मोड पर छुट जाएंगे यह कोई नहीं जानता आप पड़े कुछ भी रुकेगा तू ना ऐसी आन कर ले लेकिन आपको अपने जीवन पत पर बढ़ते हुए आगे चलते ही जाना है ना कि रुख जाना है जीवन पत पर बढ़ते रहने का ना भी जीवन है रुख जाना मिर्थ समान परतीत होता है तो इसलिए हमें रुकना नहीं है कहीं पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहशान कर ले आगे आगे चलने वाले बटो ही बाट की जो है ना आप पहशान कर ले कौन कहता है कि सपनों को ना आने दे हिर्दय में देखते हैं सब है इनहें अपनी उमर अपने समय में कौन कहता है कि सपनों को ना आने दे हिर्दय में हमारे जीवन में अनन्द सपन है ठीक है सपना आना जीवन में तो निरंतर लगे ही रहता है लेकिन उन सपनों को हम कैसे सकार करेंगे सफलिभूत कैसे करेंगे उस पर विचार और उस पर मन्थन करना है देखते सब हैं इन्हें अपनी उमर अपने शमय में हर बच्चे, हर आदमी के जीवन में कुछ न कुछ अपने उमर के हिसाब से हुआ सपना और मनोख्याल प्रकट होता है ठीक हैं तो हमें उन सपनों को कैसे सकार करना है उन सपनों को पंक कैसे लगाना है उसके बारे में हम निरंतर सोचते रहना है और तू कर यतने भी तो मिले नहीं सकती सपलता और तू कर यतने भी तो मिल नहीं सकती सपलता ये उदय होते लिए कुछ ध्याय नैनों के निलाए में तो इस तरह से हमारे जीवन में अच्छे और बूरे कर्मों का उदय होते ही रहता है हमें अच्छाए के पत पर आगे निलंतर बढ़ते रहना है किन्तु जग के पंथ पर जदी सपन दो तो सच्ट दो सो किन्तु जग के पंथ पर जदी सपन दो तो सच्ट दो सो अगर हम सपन देखते हैं तो सपन को साकार करने के लिए हमें वो सकती वो सतता के साथ आना होगा दो सो हमें कलपना जगत में नहीं जीना है बलकि जथार्थ और भावार्थ में रह करके अपने जीवन के हर शपनों को पूरा करना है और इस तरह से अपने पत का अवलंबन करते हुए पत का चुनाव करते हुए निरंतर आगे बढ़ते रहना है पुर्व चलने के बटो ही बाट की पहचान कर ले आगे चलने वाले हे पतिक अपने पत अपने मार्ग की पहचान कर ले सपन आता स्वर्ग का द्रिग करकों में दिपती आती पंख लग जाते पगों की ललकती उन्मुक्त चाती सपन आता है स्वर्ग से हमारे मनो विचार से द्रिग करकों की दिपती आती हम ये करेंगे वो करेंगे ऐसा कर सकते हैं लेकिन उसके लिए हमें कर्म करना होगा उसके लिए उस पत पर चलते रहने के लिए उन सपनों को सकार करने के लिए हमें अपने कर्मों पर बल देना होगा हमिन ललकती उन्मुक्त चाती राष्ते का एक काटा पाउं का दिल चिर देता रक्त की दोबुंद गिरती एक दुनिया डूप जाती हमारे जीवन पत पर अनिक तरह के काटा आएगा, पिपत्ती आएगा, बाधाय आएगा, जो कि हमारे पाव को छत बिक्षत कर देगा, लेकिन फिर भी हमें रक्त की दूब बंद गिरती एक दुनिया डूब जाते, भले ही दुनिया डूब जाए, हमारे पाव में छाले पड़ जाए, छत बिक्ष लेकिन हमें अपने जीवन पत पर निरंतर आगे चलते ही रहना है आखों में हो सर्ग लेकिन पाउपिर्थी भी पर टीके हो कंटों की इस अनोखी सिक्क का सम्मान करने काटों भरी पत होने से भी हमें घवराना नहीं है बलकि उसका डट कर मुकावला करना है पुर्व चलने के बोटो ही बाट की पहचान कर ले आगे आगे चलने वाले हे पतिक अपने रास्ते अपने पत का पहचान कर ले जो पत शुगम सरल हो उस पत पर हमें चलना है किसी गलत पत का निर्धारन करके जीवन को गलत दिशा नही परदान करना है सही पत पर हमें आगे निरंतर बढ़ते जाना है परस्तूत कविता के माध्धम से कभी ने जीवन में सफल था प्राफ्ट करने के लिए हमें सचेत होकर अपनी राह चुनने के सलहा दी है कभी का मनना है कि जीवन पत पर बिगन वधाय आती ही रहती है इनसे बिचलित नौह कर हमें सतता आगे बढ़ते रहना है कभी बारम बार एही संदेश देते हैं जीवन पत पर अनेक बाधावी पत्तिया आएगे लेकिन उन बाधावी पत्तिया उसे हमें घवराना नहीं है बलकि उसका डट कर मुकाबला और स्वामना करते हुए जिवन पत्पर निरंतर आगे बढ़ते ही चला जाना है यही सुन्दर सा संदेश कभी हरिश्चंद्र हरिवन सराय बच्चन जी हम सबों को दिये हैं कि हम अपने पत्त को विजवल और स्वरनिम बना सके तो बच्चों इसका वितापाट के मार्धम से यही संदेश दिया गया है धन्यवाद